आज की वीडियो में हम नाइट सूट की कटिंग और स्यूविंग करेंगे क्यूंके यह वीडियो ज्यादा लंबी है इसलिए हम इसे दो पार्ट में अपलोड करेंगे प्लीज थोड़ा सा वेट कर लीजेगा एक दो दिन में इसके पार्ट टू भी अपलोड हो जाएगा तो आपको उसका लिंक इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा अपलोड होने के बाद अगर आप पहली दफा हमारी कोई वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन पर भी क्लिक करें वरना उसके वगार आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी शुरू करते हैं आज का टुटोरियल असलाम या उससे भी कम कपड़ा ले लें अब तो सबसे पहले हम शर्ड की लंबाई और चुड़ाई बताते हैं 26 इंच हम इसकी लेंथ तियार रखेंगे लेकिन 4 इंच से ज्यादा रखी है कुछ कटिंग में आ जाएगी और कुछ नीचे से फोल्ड होगा और इसकी चुड़ाई हैं 20 इंच चुड़ाई इसकी तियार रखेंगे और 21 इंच से थोड़ी ज्यादा है जो इस वक्त हमें रखी है और इसका किनारा उतार लेंगे क्यूंकि यह दुलने से खिंच जाता है तो इसको पहले हम रिमूव कर देते हूं जार मिटर कपड़े से मैंने यह लैंड पार natural इने शेड़ फ वह लिए और रेंगे और 75 पीज़े शुड़ाई के मैंने जपर नहीं करदार्वारे लिधाया है और 12 पीज़े टो इसकी लिए यह चीना मेलने पीधियाinkो 보고 कि शुड़ाई पारिए पहलेया है और 9 इसकी पहले किनारा निकाल देते हैं कोट कॉलर बना रहे हैं और उसके लिए इसके अंदर पटी लगती है 5-6 इंच चोड़ी पटी लगती है तो वह अलग से नहीं लगाएंगे बल्के इसी में से निकालेंगे तो यह हम अपनी शर्ट की अपनी रहे हैं यह हमारी शर्ट की चुड़ाई है और लंबाई और यह एक्स्ट्र कपड़ा है यह 6-6 इंच एक्स्ट्र कपड़ा यह अंदर की तरफ मोड़ेंगे एक एंच एक डेड़ इंच की पटी आएगी और बाकी कपड़ा अंदर फोल्ड होगा अब हम शोल्डर की कटिंग करेंगे तो उसके लिए हम साथ इंच रखेंगे और हाफ इंच इसका सिलाई का मरजन रखेंगे और लेंग भी साथ इंच ही रखेंगे आर्म होल की इस तरह और यहां से 1.5 इंच के फासले पे इस तरह निशान लगा के गुलाइक कर लेंगे यह जो कपड़ा हमने एक्स्टर रखा है शट के अगले हिस्से का वो हम इस तरफ निकाल रहे हैं गले की तरफ और शोल्डर की तरफ से चार पीस जोड़ लिए हैं बैक साइड भी और फ्रन्ट साइड भी अब इसकी कटिंग करेंगे यह इसके आर्म होल की कटिंग है और उपर से हाफ इंच इसकी शोल्डर से फिटिंग का कटेंगे साड़े नौ इंच इसकी चेस्ट का निशान लगाएंगे इस तरह और और यहां से चेंच के फासले पर कमर का निशान लगाएंगे आर्म होल से नीचे कमर का निशान लगाएंगे और कमर हम रखेंगे आठ इंच आठ इंच सिलाई का निशान है कटिंग इसकी हम यहां से एक इंच छोड़ के कटिंग करेंगे इस तरह से यह गुलाई जाएगी यहां से एक इंच छोड़ के इस तरह कटिंग कर देंगे अगर आपने आर्म हो लंबा रखना है खुला रखना है तो यहां से आदा इंच इसकी बढ़ा देंगे नीचे से कटिंग करेंगे आप नीचे से जो कपड़ा है फ्रंट साइड का इसको अलाग कर लेंगे इस तरह दो इससो में कर देंगे यहां से निशान लगाएंगे आप फोल्ड करने में असानी हो आखिर तक नीचे तक इसका निशान लगा लेते हैं अब बैक साइड उठा लेते हैं और इसको अलाग रखेंगे अब बैक साइड से हाफ इंच इसकी कटिंग कर देते हैं इस तरह थोड़ी से बिलकुल अब जहां हमने निशान लगाया है इसे यहां से पकड़ेंगे और इस तरह इसे फोल्ड कर देंगे यह हमारी 1.5 इंच की पटी भी निकल आई है और जो कपड़ा अंदर लगाना था वो भी हमने साथ ही उसकी कटिंग भी कर ली थी पहले इसे अदा रख लिया थो अब इसके गले की कटिंग करते हैं तीन इंच उपर की तरफ निशान लगाएंगे और चार इंच पर नीचे की तरफ निशान लगाएंगे इस तरह और इससे इस तरह गुलाई में निशान लगा लेंगे तीन इंच उपर की तरफ से और चार इंच ये गहरा है अब इसकी कटिंग करेंगे अब एक निशान हम यहां लगाएंगे दो इंच के फासले पे इस तरह कट लगा लेंगे कपड़ा जो हमने छोड़ा था इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके ये गले की कटिंगी है ये दूसरी तरफ है इस तरफ से सिलाई लगा के इस तरह मोड़ देंगे पहले इसके शोल्डर जोड़ेंगे और कॉलर लगाएंगे उसके बाद ये कपड़ा जोए अंदर की तरफ से सिलाई लगा देंगे पहले इसके आर्म होल की कटिंग कार लेते हैं जो थोड़ी सी आदा इंच के करीब हम करते हैं फ्रॉंट साइब से अब ये मारे फ्रॉंट साइड की शर्ट की कटिंग हो गई है अगर आप इसकी लेंद कम करना चाहें तो कर सकते हैं हमने इसे दो इंच के करीब अंदर मोड़ना है और इतनी शर्ट रह जाएगी अब इसके कॉलर की कटिंग करते हैं तो इस तरह शोर्डर जोड़ने से ये इतना बैक साइड आएगी तो इसे हम नाप लेते हैं जितनी इसकी लेंद होगी उतनी ही कॉलर की लेंद रखेंगे यहां से कॉलर के स्टिचिंग शुरू होगी इस तरह नाप लेते हैं आठ इंच तक हैं तो 16 इंच कॉलर की लेंद बनेगी 16 इंच हमें त्यार रखना होगा कॉलर इसके लिए हमने जो शुर्ड की बैक साइड के साथ कपड़ा उतारा था उससे इस तरह जोड़ लेते हैं फोल्ड करके आठ इंच त्यार रखना है हमें कॉलर तो हम साड़े आठ इंच रखेंगे यहां से इस तरह और 4 इंच इस तरफ से रखेंगे इस तरह कपड़े को पहले डबल की है फिर इसको दुबारा फोल्ड की है लेंथ के इसाब से और 4 इंच इसकी चुड़ाई रखेंगे 2 इंच ध्षांबंट, solve कर दो इंच रहा है इस की गलाई करेंगे। यह देखे। पहले ऐसे सिधा निशान लगाए। फिर एक इंची रखेंगें। और इस तरफ ले जाके गलाई कर देए। ऐसे निशान लगा रहे हैं। अब इसकी कटिंग करते हैं। यहां सेंटर में कट लगा लिए हैं यह हमारा बाकी पीस है तो इसमें से हमने ट्राउजर भी निकालना है और स्लीर्स भी निकालना है तो हमारे ट्राउजर की लेंद्ल 34 इंच तैयार है तो इसके नीचे पाइपिंग लगानी है तो अंदर की तरफ हम कपड़ा लगा लेंगे जोड लगा के फिर एलास्टिक दालेंगे यहां इलास्टिक वाली बैल्ट लगाएंगे आगे दो इंच की वह आ जाएगी उपर तो इससे साफ से 34 इंच पूरा हो जाएगा फिराल यह 35 इंच है यह और इपसारी निकालनी है भी 35 इंच है तो तियार हमें 34 जाएगे इसकी विप्थ रखते हैं 13 इंच इसकी विप्थ रखी है अब यहां से इसकी कटिंग कर देते हैं इसकी इसको लग कर लेते हैं 27 इंच रखेंगे इसकी चुड़ाई ट्राउजर की यानि टोटल चुड़ाई जो है वह 27 इंच रखेंगे 25 इंच रह जाएगे अब यह कपड़ा निकाल लेते हैं इसमें से इसके बाज बनाएंगे इसको दुबारा फूल्ड करते हैं इसकी इक रोच रखेंगे हम दास इंच दो इंच की बेल्ट आएगी तो यह बारा इंच हो जाएगी तो यारा इंच उपर इसकी बेट रखेंगे और साड़े दास इंच इस तरफ से रखेंगे लेंध और यहां हलकी से गुलाई कर देंगे अब नीचे से सेवन इंच रखना इसे और इस तरह मिला आके निशान लगा देना है ट्रॉजर भी आप इसी तरह से त्यार कर सकते हैं जबा हुआ था तो इसकी गटिंग करके लग कर लेते हैं यह पीस हम सीधा कर रहे हैं इसको बैल्ट बनाने में यूज करेंगे अब यह कपरा ट्रॉजर के साइब से निकाला था तो हमने अब भी बाजू तियार करने हैं उसके लिए बाजूं में जोड़ाएगा तो बाजूं के आगे भी डिजाइन बनना है वाइपिंग लगनी है बाजू की लेंथ हमने रखने हैं 18 इंच तो इससे फोल्ड कर पर देंगे लिए बाजू की तो आगे हम इसके पटी लगाएंगे और फोल्ड करके बाहर की तरफ उसके उपर पाइपिंग लगाएगे तो इसका रखेंगे आठ इंच और आठ इंच छोल्डर की तरफ से और साथ इंच बाजू की आगे से रखेंगे और इसको मिला के इस तरह कटिंग करेंगे तीन इंच इस तरह से अगर आप चाहें के जोड़ ना पता चले के जोड़ आना यहां तो आप इसमें भी पाइपिंग लगा सकते हैं और डिजाइन भी लगेगा और बाजू के जोड़ का भी नहीं पता चलेगा कि यागे सेला कर लेते हैं और इस तरफ से अरभल की शोल्डर की कटिंग कर लेते हैं कटिंग करने के बाद आप इसकी स्टिचिंग शुरू करते हैं सबसे पहले बैक साइड और फरंट साइड के शोल्डर जोड़ेंगे बैक साइड और फरंट साइड जोड़ चुके हैं अब यह जो कपड़ा हमने एक्स्ट्रा लिया था इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसका कॉलर लगाएंगे पहले इसके कॉलर का नाप ले लेते हैं यह इसका कॉलर है बैक साइड पे जो निशान है सेंटर का वहां कट लगा लेते हैं अब बैक साइड पे जो कट लगाया है वहां से इस कॉलर का कट लेके इसको नाप लेते हैं यह पूरा है तॉलर के दोनों तरफ सिलाई लगा लेते हैं अब इसे अंदर की तरफ मोड़के सिधा कर ले यह हमारा कॉलर त्यार है अब यह कपड़ा जो अंदर की तरफ छोड़ा था उसको फोल्ड करेंगे यहां इस तरह से फोल्ड करेंगे इस पटी को यहां सिलाई लगाएंगे यह कट लगाया है तो इंच के फासले पे वहां तक तो इसको कपड़े को उठाएंगे और इसके नीचे यह कॉलर रखेंगे और इसे फिर इसके उपर करके इस तरह सिलाई लगाते जाएंगे यह कॉलर का कट यहां सेंटर में आएगा यह नीचे शर्ट का हैसा है यह उपर कॉलर है और यह पटी जो कॉलर शर्ट के अंदर जो कपड़ा छोड़ा था वो है यहां दो कट लगा लेंगे जहां सिलाई आई है आपने कॉलर लगाना है और साथ साथ इसे नापते रहना है कि यह ना बढ़ जाए ना कम हो इस तरह पूरा आए कट के उपर पूरा आए अब शोल्डर की सिलाई के पास आके यह कपड़ा मोड़ेंगे यहां तक कॉलर आएगा पहले खाली कॉलर लगा लेते हैं फिर इसके बाद यह पट्टी उपर लगा के सिलाई दुबारा लगा लेंगे इस तरह कॉलर की सिलाई लगा के फिर इस कपड़े को फोल्ड करेंगे और इस तरह जब कपड़ा यहां तक आएगा शोल्डर की सिलाई तक तो इसे फोल्ड करके इसके उपर भी सिलाई लगा देंगे यह बैक साइड से थोड़ा थोड़ा कपड़ा काट देंगे कॉलर के अंदर की तरफ छोटे-छोटे काटल गएंगे कॉलर करेंगे